इडन्बर्ग की नई रिपोर्ट आई है इस रिपोर्ट में सेवी की मौझूदा चेर्मेन मादवी पुरी बुच और उनके पती दवल बुच पर वितिय नियमित्ता का बड़ा आरोप लगाया गया है इस रिपोर्ट की वज़े से राजनेते गलियारों में सियासी वार पलट वार भी जारी है कॉंग्रेस से लेकर आम आर्मी पार्टी तक इसे मुद्धा बना चुकी है आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं कि आकर ये पूरा माज़रा क्या है बीते साल अदानी ग्रुप को लेकर अपने रेसर्च रिपोर्ट जारी करने के बार अब अमेरिकी शॉर्ट सेलर फॉर्म हिंडन बॉग ने नया दावा किया है हिंडन बॉग ने अब सेवी चीफ और उनके पती पर गंभीर आरोप लगाए है हिंडन बॉग के दावे में कहा क्या है कि जिस आफशोर फंड में अदानी का स्टेक है उसी आफशोर फंड में सेवी प्रमुक मादभी पुरीव बुच और उनके पती धावल बुच का स्टेक है हिंडन बॉग के आरोपों को सेवी की चेपवसन और उनके पती ने सिरे से खारच करते हुए बेबुनियाद बताया सेवी चीफ और उनके पती की तरब से जारी बयान में कहा गया है कि सभी आरोप बॉखलाहट और बदले की भावना से प्रेरित हैं हिंडन बॉग की रिपोर्ट सच्चाई से परे है वहीं अडानी ग्रुप ने भी हिंडन बॉग के आरोपों को नकार दिया अडानी ग्रुप की ओर से जारी बयान में आरोपों को दुर्भावना फोन और पूर्वाग्रफ वाला बताया गया हिंडर्बोग के दावों पर अब सियासत भी शुरू हो गई है कॉंग्रिस पार्टी ने सरकार पर सवाल खड़े किये और जेपीसी से जांच की मांग की है वहीं बीजेपी ने पलटवार करते हुए विदेशी संस्थानों का साथ देने पर कॉंग्रिस को घेरा कागत सब के सामने है उसका जवाब दीजिए क्या ये ओफशोर कंपनीज में उनकी इन्वेस्टमेंट्स थी या नहीं थी ये तो सब के सामने है न हाँ या ना का जवाब है ये तो हम सेभी चीफ से भी कोई सवाल नहीं पूछ रहे हम गौतम अदानी से भी कोई सवाल नहीं पूछ रहे हम देश के प्रधान मंतरी से सवाल पूछ रहे है क्या आपकी सरकार जो की बड़ी मुस्तैद मानती है अपने आपको क्या उसको ये जानकारी थी या नहीं ग्रेटा थंबर का स्टेट्वेंट ये सारे सीक्वेंस जाके देख लीजेगा है संसत्सत्र के दोरान ही आते हैं और आज बरबस्त विपक्ष ने जब संसत्सत्र का विशे उठाया तो ये और साफ हो गया कि इसका मतलब ये संदे बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसत्सत्र के दोरान एक अविवस्था का वातावरन उत्पन किया जाए वही आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि सेवी चीफ को उस भष्ट अचार की जाच की जिम्मेदारी दी गए जिसमें खुद उनका पैसा लगा था आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग ने आरोप लगाया कि सेवी चीफ और उनके पती ने करोडों रुपए का घुटा ला किया माधवी पूरी बुच और उनके पती धवल बुच ने लगभग दस मिलियन डॉलर उन्ही फरजी कंपनियों में लगाये हैं उन्हीं फंड्स में लगाये हैं जिसकी इनको जाज करनी थी यानि जिस भ्रस्टाचार के मामले की जाज सेवी अध्यक्ष को करनी थी वहीं पर इनका पैसा लगा हुआ है हिंडनबर्ग रिसर्च ने सेवी चीफ पर आरोप लगाये हैं जिनके न्योक्ति केंद्र सरकार करती है फिलहाल मादभी पुरे बुच सेवी की चेव पौसन है और मार्कट रेगुलेटर की पहली महिला अध्यक्ष है इसके पहले भी हिंडनबर्ग रिसर्च ने अदानी समोप पर आरोप लगाये थे जिसमें सुप्रीम कोट के निर्देश पर सेवी ने जाच की थी और जनवरी दो हजार चौबीस में हिंडनबर्ग के आरोपों को खारिच कर दिया था इडनबर्ग की रिपोर्ट पर राहूल गांधी का बयान सामने है राहूल गांधी ने कहा है कि आखरी सेवी पर लगे गंभीर आरोपों का जिम्मेदार कौन है आखर सेवी पर लगे आरोपों का जिम्मेदार कौन है ये राहूल गांधी ने कहा है राहुल गाने ने कहा कि इन आरोपों से सेवी की प्रतिष्ठा को ठेस पहुंची है क्या सुप्रीम कोड स्वता संग्यान लेकर जाच करवाएगी तो राहुल गाने ने इस मसले पर सुप्रीम कोड को भी खीच लिया है अजिए को बढ़ितने स्वास, तो राहुल, प्रतिए प्रतिष्टेर ने की प्रतिफितने दिनी प्रतिपक जो राहुला रखा टीज डिएरी दिसे सेनलया प्रतिवार्ट बचेटों से स्वास, इस दिविक बट राहुला कोड़ को भी महीं सबाएगी स्टेमान